हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्म में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो थोड़ी शॉर्ट हैं, लेकिन आगे से पॉइंटेड होती हुई फिंगर्स जो यहाँ पर इंडिकेट करती हैं थोड़ी जल्दबाज पर्सनालिटी को और थोड़ी एनालिटिक टाइप की नेचर को भी। यहाँ से फिंगर्स का आगे से पॉइंटेड होना व्यक्ति को एनालिटिक बनाता है। ऐसे व्यक्ति कोई भी काम करने से पहले काफी ज्यादा सोच विचार करना पसंद करते हैं। और अगर फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप्स को देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों फिंगर्स के बीच में काफी मेजर गैप नजर आ रहा है। इस तरह का गैप व्यक्ति को इंडिपेंडेंट नेचर का बनाता है। ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के होते हैं जिनकी इन दोनों फिंगर्स के बीच में मेजर गैप नजर आ रहा हो। और अगर हम फिंगर्स की लेंथ की बात करें तो शनि फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट सैटर्न फिंगर। यह इंडिकेट करती है कि ऐसे व्यक्ति काफी हार्ड वर्किंग होते हैं और अपनी मेहनत के बलबूते पर ही लाइफ में आगे बढ़ते हैं और काफी अच्छी प्रोग्रेस भी हासिल करते हैं। उसके साथ साथ अगर यहाँ पर सूर्य फिंगर को देखा जाए, सूर्य फिंगर की लेंथ काफी अच्छी है, जो शनि फिंगर का टॉप फैलेंज है इसके हाफ को भी क्रॉस कर रही है, काफी ऊपर तक यह फिंगर सूर्य फिंगर पहुँच रही है, बिल्कुल सटी हुई है शनि फिंगर के साथ। ऐसे व्यक्ति एडवेंचरस भी होते हैं, रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी रखते हैं, क्रिएटिविटी तो ऐसे काफी अच्छी होती है ऐसे व्यक्ति के भीतर। साथ साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े से रिस्क टेकिंग टाइप की पर्सनैलिटी रखने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने पैसे संबंधी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको करते वक्त भी कई बार रिस्क ले बैठते हैं, जैसे शेयर मार्केट जैसी चीजों में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी जगह पर भी अपना पैसा लगा देते हैं और डिसीजंस लेने में थोड़े जल्दबाज होते हैं ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर की लेंथ काफी अच्छी हो और शनि फिंगर के फर्स्ट फैलेंज को भी क्रॉस कर जाए। और आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी गुरु फिंगर को, गुरु फिंगर को अगर हम कंपेयर करते हैं सूर्य फिंगर से तो थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन बहुत ज्यादा शॉर्ट नहीं है, अच्छी स्थिति में है और झुकी हुई है गुरु फिंगर शनि फिंगर की तरफ। ऐसी फिंगर इंडिकेट करती है काफी ज्यादा रिलीजियस टाइप की नेचर को। ऐसे व्यक्ति थोड़े वैरागी हो सकते हैं, वैराग्य की भावना इनके भीतर ज्यादा रहती है। जब गुरु फिंगर का झुकाव शनि फिंगर की तरफ हो। और अगर गुरु फिंगर शॉर्ट साइज में होते हैं तो ऐसे व्यक्ति को घर से दूर रहना पड़ सकता है, अपने होम टाउन से दूर कहीं और जगह, किसी और जगह पर जाकर सेटल होना पड़ता है। फैमिली के सुखों में कमी आ जाती है जब जो बृहस्पति फिंगर है थोड़ी शॉर्ट नजर आए तो। यहाँ पर लीडरशिप क्वालिटीज में भी थोड़ी वीकनेस रहने के चांसेस रहते हैं, फैमिली के सुख भी कम हो सकते हैं इस तरह की इनकी बृहस्पति फिंगर होने की वजह से। आगे देखते हैं इनकी मरकरी फिंगर को। मरकरी फिंगर की लंबाई यहाँ पर काफी अच्छी है, आप देख सकते हैं एक स्ट्रांग मरकरी फिंगर सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँचती हुई, काफी अच्छा गैप है इन दोनों फिंगर्स के बीच में जो इन्हें इंडिपेंडेंट नेचर देगा, जिद्दी स्वभाव भी रहेगा। बिजनेस एक्यूमेन ऐसे व्यक्ति का काफी स्ट्रांग होता है जिनके फिंगर्स के बीच में ऐसे गैप हो और मरकरी फिंगर की लेंथ अच्छी हो, तो काफी अच्छी बिजनेस पर्सनैलिटी इनकी मैं यहाँ पर देख पा रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी सभी रेखाओं को और इनके सभी माउंट्स को। तो यहाँ पर अगर एक लाइन ड्रॉ की जाए तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं शनि माउंट काफी हाई सेट है और बृहस्पति माउंट हल्का सा लो सेट हो रहा है और इवन मरकरी माउंट भी थोड़ा सा लो सेट यहाँ पर होता हुआ, जिसकी वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने के चांसेस रहेंगे, संभावना रहेगी। और यहाँ पर मरकरी माउंट के ऊपर काफी सारी खड़ी रेखाएं होना काफी अच्छा माना जाता है। इस माउंट के ऊपर जितनी ज्यादा खड़ी रेखाएं होती हैं उतनी अच्छी व्यक्ति की पर्सनैलिटी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के प्रति सिंपैथेटिक नेचर रखने वाला होता है, सोशल वर्कर टाइप की पर्सनैलिटी रहती है और इस तरह की रेखाएं होने से बिजनेस एक्यूमेन व्यक्ति का काफी स्ट्रांग होता है। बिजनेस करने की क्षमता जो है व्यक्ति के भीतर, कैपेबिलिटी जो है वो काफी स्ट्रांग रहती है इस तरह की खड़ी रेखाएं होने की वजह से। बेशक यहाँ पर एक स्ट्रांग बिजनेस लाइन मुझे नजर नहीं आ रही इनके हाथ में, क्योंकि अगर जो बिजनेस की रेखा रहती है वो इस एरिया में एक लंबी रेखा रहती है, लेकिन अगर खड़ी रेखाएं हों, ऐसे यह जो रेखाएं हैं यह बिजनेस एक्यूमेन को तो स्ट्रांग करती हैं, लेकिन अगर यहाँ पर कोई इस तरह की लंबी रेखा मौजूद हो तभी व्यक्ति बिजनेस में बहुत ज्यादा कामयाब हो पाता है। तो यहाँ पर बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग रहेगा, लेकिन खुद का बिजनेस करने की जो क्षमता है उसमें दिक्कतें आ सकती हैं। आगे देख सकते हैं आप इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट यहाँ पर फ्लैट है, काफी अच्छी स्पेस सूर्य माउंट को मिल पा रही है। यह जो एरिया है कंप्लीटली सूर्य माउंट का एरिया है और आप देख सकते हैं थोड़ा सा अंदर की तरफ दबता हुआ भी नजर आ रहा है। बहुत ज्यादा लंबाई में या फिर कोई स्ट्रांग सूर्य रेखा अपोलो लाइन यहाँ पर नजर नहीं आ रही, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है कि यश मिलने में थोड़ी सी दिक्कतें इनको रह सकती हैं। जब सूर्य रेखा मौजूद ना हो और सूर्य माउंट भी दब रहा हो तो ऐसी, ऐसे केस में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा नेम एंड फेम नहीं मिल पाता। अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में रह सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा यश नहीं मिल पाता। आगे आप देख सकते हैं इनके शनि माउंट को। शनि माउंट यहाँ पर काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है और शनि रेखा मौजूद है। यह जो एरिया है शनि का एरिया है और एक प्रोमिनेंट एरिया यहाँ पर नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से ये काफ़ी मेहनती रहेंगे। और अगर शनि रेखा को देखा जाए तो यहाँ से शुरू होती शनि रेखा कंप्लीटली शनि माउंट तक पहुँच रही है। इस तरह की शनि रेखा व्यक्ति को एक कंफर्टेबल लाइफ देती है। ऐसे व्यक्ति की जो इनकम है वो कंसिस्टेंट रहती है लगातार, ऐसा व्यक्ति इनकम जनरेट करता रहता है। और अगर यह रेखा कंप्लीट हो, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि एरिया तक, शनि माउंट तक यह रेखा पहुँच रही है, इसी वजह से इसको शनि रेखा या भाग्य रेखा कहा जाता है। और जब ये रेखा कंप्लीट होकर शनि माउंट तक पहुँच जाए तो ऐसे व्यक्ति काफी लकी होते हैं और लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस कर पाते हैं और धन की कमी ऐसे व्यक्ति को लाइफ में नहीं होती और काफी रिच हो जाते हैं ऐसे व्यक्ति धीरे-धीरे अपनी मेहनत के बलबूते पर। चलिए आगे देखते हैं इनके गुरु माउंट को। गुरु माउंट का एरिया भी यहाँ पर काफी प्रोमिनेंट है। बेशक थोड़ा सा लो सेट है ये माउंट, जिसकी वजह से अपनी फैमिली से, अपने होम टाउन से व्यक्ति को दूर रहना पड़ सकता है, लेकिन एक उभरा हुआ गुरु माउंट हर कमी को पूरा कर देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो एरिया है काफी डेवलप्ड है, उभरा हुआ है और यह एरिया इंडिकेट कर रहा है कि यह काफी रिलीजियस माइंडेड रहेंगे। जैसे हमने इनकी फिंगर्स को भी चेक किया, जो इनकी बृहस्पति फिंगर है वो झुकाव में है शनि फिंगर की तरफ। शनि और गुरु दोनों अगर इस तरह से आपस में रिलेशन बनता है इन दोनों प्लैनेट्स का, तो ऐसा व्यक्ति काफी रिलीजियस होता है और थोड़ा सा आइसोलेटेड रहने वाला भी हो सकता है, वैरागी टाइप की भी पर्सनैलिटी व्यक्ति की हो सकती है, लेकिन रियलिटी में ऐसा व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल होता है और जैसे जैसे एज बढ़ती है स्पिरिचुअलिटी की तरफ ऐसे व्यक्ति का झुकाव बढ़ता जाता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी अच्छी प्रोग्रेस लाइन मौजूद है। यहाँ से एक रेखा निकलकर कंप्लीटली गुरु माउंट तक पहुँच रही है। इस तरह की रेखा को प्रोग्रेस लाइन का नाम दिया जाता है और जिनके भी हाथ पर ऐसी प्रोग्रेस लाइन मौजूद होती है ऐसे व्यक्ति काफी भाग्यशाली होते हैं, क्योंकि निरंतर प्रोग्रेस ऐसे व्यक्ति की लाइफ में होती रहती है। तो यहाँ पर हमने दो लकी लाइंस इनके हाथ में देखी। एक तो यह लाइन है जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं, यह भी कंप्लीट है, और दूसरी प्रोग्रेस लाइन। तो यह दोनों रेखाएँ इनके लिए बहुत ही भाग्यशाली रेखाएँ हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो यहाँ पर सिमियन लाइन मौजूद है। यह जो क्रीज है बिल्कुल सीधी चलने वाली, इस तरह की लाइन जो हथेली के दूसरी तरफ पहुँच जाती है, यह रेखा जब मौजूद हो तो यह हार्ट लाइन का और माइंड की लाइन का दोनों का काम करती है। इसी वजह से इसको सिमियन लाइन कहा जाता है। और इस तरह की रेखा जिनके हाथ में होती है, ऐसे व्यक्ति वर्क अल्कोहलिक हो सकते हैं और बहुत ज्यादा मेहनती होते हैं ऐसे व्यक्ति और कामयाबी भी इनको बहुत मिलती है। लेकिन बैलेंस करना पड़ता है ऐसे व्यक्ति को अपनी लाइफ में, अपनी फैमिली और वर्क के बीच में। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो लाइफ में दिक्कतें आती हैं और फैमिली लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो सकती है। इनके इसी वर्क अल्कोहलिक नेचर की वजह से कई बार मैरिज भी थोड़ी बहुत डिस्टर्ब रहती है, मैरिड लाइफ में भी दिक्कतें आ सकती हैं। तो इनके लिए जिनके भी हाथ पर सिमियन लाइन बनती है या जिनके भी हाथ पर एक अकेली ऐसी रेखा होती है जो दूसरी और कोई भी रेखा साथ में ना हो, लेकिन यहाँ पर तो एक रेखा और भी मौजूद है जिसको माइंड लाइन कह सकते हैं। अगर यह रेखा भी ना मौजूद हो, बिल्कुल सीधी एक ही लाइन हो, तो ऐसे व्यक्ति को बैलेंस करने में बहुत मुश्किलें आती हैं। यहाँ पर माइंड लाइन का मौजूद होना इनके लिए काफी लकी रहेगा, क्योंकि यह जो दूसरी लाइन है यह इनको माइंड, इनके माइंड को शार्प करेगी और माइंड लाइन का डेवलप होना इंडिकेट करता है कि ये पूरी तरह से अपने दिल से काम नहीं लेंगे और अपनी माइंड का यूज करेंगे। प्रैक्टिकलिटी इनके भीतर आएगी, लेकिन थोड़ी सी इमेजिनेशन भी इनके भीतर ज्यादा हो सकती है, सोच थोड़ी सी ज्यादा हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर माइंड लाइन डबल हो रही है। एक तो यह रेखा जो ऊपर वाली है सिमियन लाइन है, यह भी माइंड लाइन की तरह एक्ट करेगी और जो दूसरी रेखा है यह भी माइंड लाइन की तरह ही एक्ट करेगी, तो जिस वजह से थोड़ी ओवर इमेजिनेशन भी हो सकती है इनके अंदर। अदरवाइज सिमियन लाइन का और कोई नुकसान नहीं है, थोड़ी सी प्रैक्टिकलिटी बढ़ जाती है और व्यक्ति बैलेंस नहीं कर पाता अपनी लाइफ में, यहाँ पर दिक्कत आती है। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी अच्छी लंबाई में है और थोड़ा सा बाहर की तरफ निकलकर इनकी लाइफ की लाइन चल रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। कुछ इस तरह से इनकी लाइफ की लाइन बाहर की तरफ निकलती हुई और आगे फिर अंदर की तरफ मुड़ती हुई इस तरह की रेखा इंडिकेट करती है कि ऐसा व्यक्ति घर से दूर स्टे कर सकता है काफी समय तक और एंड ऑफ the time ऐसा व्यक्ति अपने कंट्री वापस आना पसंद करता है। जब यह रेखा वापस पीछे की तरफ मुड़ती है, यहाँ से आप देख सकते हैं इस तरह की रेखा, यह रेखा इंडिकेट करती है कि व्यक्ति का लगाव जो है, जो अटैचमेंट है, वो अपने होम टाउन से बनी रहती है और ऐसा व्यक्ति काफी समय बाहर स्पेंड करने के बाद अपने कंट्री वापस आ जाता है। इस चीज की संभावना काफी ज्यादा रहेगी। एज इनकी काफी लंबी रहने वाली है, 80 प्लस की एज यहाँ पर यह रेखा इंडिकेट कर रही है। उसके अलावा यह जो एक लाइन है जिसको हम यहाँ पर विया लसिविया का नाम देते हैं। लाइन ऑफ एडिक्शन भी इसको कहा जाता है। इस तरह की लाइन का होना ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे व्यक्ति को किसी तरह की कोई एडिक्शन या फिर कोई एलर्जी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जब इस तरह की रेखा हाथ में मौजूद हो। और या फिर यह रेखा कामुकता को भी बढ़ाती है, सेक्सुअलिटी भी व्यक्ति के भीतर ज़्यादा रह सकती है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा मून माउंट वीक हो रहा है जो माइंड को थोड़ा सा कमज़ोर करता है। ट्रैवल की लाइन मौजूद है, ट्रैवलिंग काफ़ी ज़्यादा रहेगी, लेकिन थोड़ा सा तनाव भी यहाँ पर रहने के चांसेस हैं क्योंकि मून माउंट थोड़ा सा कमज़ोर होता हुआ नजर आ रहा है। शुक्र माउंट को देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर जो एरिया है यहाँ पर इनके वीनस माउंट का काफ़ी उभरा हुआ है। हल्की वरी लाइंस मौजूद हैं जो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली नहीं है। शुक्र माउंट का उभरा हुआ होना व्यक्ति को हर तरह की सुख सुविधाएं प्रोवाइड करता है, लाइफ में हर तरह की कंफर्ट्स व्यक्ति को मिल जाती हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।